मैं आप सभी के साथ शेयर कर रही हूँ पनीर तवा पुलाव की रेसिपी, स्ट्रीट स्टाइल की रेसिपी बहुत टेस्टी लगती है खाने में। और जब कभी आपका कुछ ऐसा स्ट्रीट स्टाइल में पुलाव खाने का मन है तो आप इसे ज़रूर ट्राई करिए, बहुत ही यमी लगती है ये रेसिपी। तो रेसिपी को पूरा देखने के लिए वीडियो को पूरा देखिएगा, पसंद आए तो लाइक करिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। Hey everyone, welcome back to Shalu's kitchen 19। यहाँ पर एक कप बासमती चावल लिए हैं। अच्छे से दो से तीन बार इसे हमें वॉश करना है, धुल लेना है और उसके बाद हम इसे पाँच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे पानी हटाकर। यहाँ पर एक बड़ा पतीला लेना है या भगोना लेना है, उसमें पानी डालना है। पानी ज़्यादा मात्रा में डालना है जिससे कि चावल अच्छे से कुक हो जाए और ज़्यादा ना गले। तो ये बड़ा बर्तन चाहिए हमें। तो यहाँ पे मैंने इसे पानी डाला है, फिर नमक डाल देंगे थोड़ा सा और थोड़ा सा मैंने घी डाल दिया है। कवर करके पानी को थोड़ा गर्म होने देंगे। उसके बाद हम इसमें चावल ऐड कर देंगे धुले वाले। चावल इसमें ऐड कर दिया है और बस अब इसको चला लेंगे एक बार अच्छे से कि चावल तली में चिपके ना, बीच बीच में चलाते रहना है। और यहाँ पे नींबू की स्लाइसेस मैंने कट करके डाली हैं फ्लेवरिंग के लिए, इससे अच्छी खुशबू आती है। बस उसके बीज निकाल देने हैं और बीच बीच में इसको लगातार चलाते रहना है, नहीं तो चावल नीचे चिपक जाएंगे तो ये जलने लगेंगे। ज़्यादा कुक नहीं करना है, नहीं तो ओवर कुक हो जाएगा। बस हमें इसे हाफ कुक करना है, अध पका सा बनाना है। तो यहाँ पे हमने चावल चेक कर लिया है, चावल हो गए हैं और हम अब गैस या इंडक्शन जिस पे भी बना रहे हैं उसको बंद कर देंगे और तब तक हम इसे छानने के लिए एक छन्नी ले लेते हैं। यहाँ पे मैंने छन्नी ले ली है, छन्नी पर इसको छान लेंगे। देखिए खिले खिले चावल बन गए हैं और छान के इसको साइड में रख लेंगे। अब यहाँ पे मैंने कुछ वेजिटेबल ली है, प्याज बारीक कट कर लिया, टमाटर, शिमला, गाजर, थोड़ी सी फ्रोज़न मटर है, पनीर है। सभी चीज़ों को बारीक कट कर लेंगे। पनीर को क्यूब्स में कट कर लेंगे छोटे-छोटे। और बस अब एक पैन लेना है या कढ़ाई, तवा पुलाव है लेकिन इसे आप पैन या कढ़ाई किसी में भी बना सकते हैं। मैंने दो स्पून घी डाला है, साथ में थोड़ा सा कुकिंग ऑयल डाल दिया है, थोड़ा सा बटर भी डाला है जिससे कि सभी का टेस्ट अच्छा सा आ जाए इसमें। अब हम इसमें जीरा ऐड कर देंगे। जीरा चटकने लगेगा तब हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। इसकी जगह आप अदरक और लहसुन को बारीक चॉप करके भी डाल सकते हैं। अच्छे से इसे कुक करेंगे, इसका कच्चापन निकल जाए।
उसके बाद हम इसमें प्याज ऐड कर देंगे और मैंने हरी मिर्च भी कट करके रखी है, उसे भी ऐसे ही ऐड कर देंगे। कुक कर लेंगे अच्छे से। जब तक कि हमारी प्याज हल्का कलर ना चेंज कर ले, तब तक हमें कुक करना है। अब मैंने यहाँ पे गोभी बॉयल करके रखी हुई थी। गोभी को छोटा छोटा तोड़ के बस मैंने बॉयल कर लिया था, जिससे कि गोभी क्लीन हो जाती है अच्छे से और इसको भी इसमें डाल के थोड़ा फ्राई कर लेना है। जो सब्ज़ी हो घर पे अवेलेबल वो डालिए, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। आप आलू से भी इसे बहुत अच्छे से बना सकते हैं, बहुत टेस्टी लगेगा और ये बहुत अच्छा लगता है खाने में तवा पुलाव। जब आपको कभी बोर हो जाए दाल चावल सब्ज़ी रोटी खाकर तो आप इसे ज़रूर ट्राई करिए, बहुत ही यम्मी लगता है। और दो टमाटर मैंने कट करके रखे थे, उनको डाल दिया है इसमें। अच्छे से इसे कुक करना है। तो हमने थोड़ा सा इस जगह पे नमक डाला है, नमक थोड़ा ही डाला है जिससे अब इसे कुक कर लेंगे अच्छे से मैश्ड करते हुए। इसके बाद हम इसमें बाकी की सब्जियां ऐड कर देंगे। यहाँ पे हम डाल देंगे इसमें शिमला मिर्च, गाजर कट करके जो रखी है, सब बारीक बारीक कट करना है, इसको ऐड कर दिया है। मिक्स कर लेंगे। मटर डाल देंगे। फ्रोज़न मटर है तो बॉयल नहीं करने की ज़रूरत है। अगर आप ऐसे वाली मटर यूज़ कर रहे हैं तो बॉयल करके डालिए। थोड़ा सा काला नमक डाला है मैंने और साथ में हल्दी डाली, हाफ स्पून चिली फ्लेक्स डाला है। और इस जगह पे हमें डालना है सीक्रेट मसाला, पाव भाजी मसाला, जो इस पुलाव की <laughs> जान होता है, जो कहते हैं ना, वो होता है, तो उसको ज़रूर ऐड करना है। थोड़ा सा पानी डाल दिया कि मसाले जले ना और सब्ज़ी अच्छे से कुक हो जाए। पनीर ऐड कर देंगे, मिला लेंगे सब चीज़ों को और इसे दो मिनट के लिए हम कवर करके कुक कर लेंगे, जिससे कि सब्ज़ी कुक हो जाए और मसाला भी अच्छे से कुक हो जाए। तो बस दो मिनट के बाद लिड हटा देंगे और अब इसे धीरे धीरे चलाएंगे, जिससे कि हमारे पनीर टूट ना जाए और मसाले का पानी पूरा सूख जाएगा। उसके बाद हम इसमें चावल ऐड कर देंगे। अब यहाँ पे हम चावल ऐड कर देते हैं। चावल में भी मैंने नमक ऐड किया था, तो नमक अपने हिसाब से ऐड कर सकते हैं स्वाद के अनुसार। और बहुत धीरे धीरे इसे मिलाना है, नहीं तो चावल ना टूट जाएंगे, इसलिए साइड साइड से उठा के मिलाना है। मैंने कलछिल <laughs> चेंज कर दी, थोड़ी बड़ी कलछिल से इसे मिलाना है, साइड साइड से लेकर।
ऐसे हिलाते हुए, जिससे कि दाने भी अलग रहें और पूरी तरह से कोट भी हो जाए मसाले में चावल। बस धीरे धीरे से करके इसको इस जगह पे मिला लेना है। और ये लीजिए तवा पुलाव <laughs> ऑलमोस्ट रेडी हो गया है। सबको मैंने इसी तरह मिलाना है किनारे से उठा उठा कर। और ये मिक्स हो गया है। इसके बाद ऊपर से नींबू का रस डाल देंगे थोड़ा सा और हरा धनिया डाल देंगे, फिर से मिला लेंगे। एक से दो मिनट के लिए हम फिर से इसे लिड लगा के छोड़ देंगे, जिससे कि चावल और अच्छे से इसमें कुक हो जाएं, जो भी कसर रह गई हो उसमें। तो यहाँ पे इसको ऐसे ही ढक कर रख देते हैं एक से दो मिनट के बाद। उसके बाद हम इसे परोसेंगे। तो बस रख दिया है। अब दो मिनट के बाद हम इसको प्लेट में सर्व करते हैं। देखिए कितना अच्छा लग रहा है। पुलाव हमारा तैयार हो गया है, तवा पुलाव। ऊपर से मैंने डाला है ढेर सारा इसमें बटर, जिससे कि इसका टेस्ट और यमी लगता है। साथ में इसके साथ मैंने लिया है यहाँ पे रायता, कर्ड है, कर्ड का सिर्फ सिंपल सा रायता है और सैलड है, इसके साथ हमने सर्व किया है। तो हो गया ना परफेक्ट मील। <laughs> कभी-कभी इसको ट्राई ज़रूर करिए, बहुत टेस्टी लगता है। और ये तैयार है हमारा पनीर तवा पुलाव। कैसी लगी आप सभी को रेसिपी? पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, चैनल को फॉलो करिएगा और यूट्यूब पे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye, see you soon, take care.